चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों, आपका दिन सामान्यतः जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीजों में नहीं देखने को मिलेगा। जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। आपको बड़ी ही जल्दी शीघ्रतम तरीके से जो आपके रुके हुए कार्य थे वो भी अब तेजी के साथ गतिशील होते हुए नजर आएंगे। नौकरी चेंज करने के संदर्भ में कहीं से पॉजिटिविटी या परिस्थितियां अनुकूल होती हुई नजर आएंगी। रुका हुआ धन भी आपके पास वापस आ सकता है या प्रबलतम परिस्थितियां बन सकती हैं आर्थिक स्थिरता और मजबूत होने के लिए। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन आपके स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको ज़्यादा परेशान करके जा सकती हैं। पिता या पिता तुल्य किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर आपकी चिंताएं बढ़ सकती हैं, तो वहां पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही साथ अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो अपने मन को आपको शांत रखने की ज़रूरत है। आर्थिक स्थिरता की तरफ आप बढ़ चुके हैं। साथ ही साथ अगर आपके नौकरी चेंज करने की परिस्थितियां बन चुकी थी और उसमें कोई फाइनल चीज़ होने वाली थी तो अब भी तेज़ी के साथ मूवमेंट होता हुआ नजर आएगा। जो लोग विदेश यात्रा करने के इच्छुक हैं या विदेश सेटलमेंट के बारे में, अ, सोच रहे थे, वहां पर अब डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस आगे बढ़ने की पूरी पूरी परिस्थितियां तैयार होंगी। बात करते हैं mithun राशि वालों के लिए। mithun राशि वालों, चीजें सामान्यतः रहेंगी, खास उतार चढ़ाव चीजों में देखने को नहीं मिलेगा। जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। हालांकि निवेश करने के संदर्भ में कोई ऑप्शंस आपके पास आ सकते हैं, अगर आप उन्हें निवेश करते हैं और आगे बढ़ते हैं तो आप अपनी परिस्थितियों को और पॉजिटिव होते हुए देखेंगे। रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट्स में अगर आप प्रॉफिट्स चाहते हैं तो प्रॉपर्टी को सेल करने के इच्छुक हैं तो सोच के समझ के सारे तथ्यों को रिव्यू करके सेकंड ओपिनियन लेने के बाद ही डील को पक्का करें। साथ ही साथ आज के दिन प्रोफेशनल स्टेबिलिटी भी आपको अपनी कामों में देखने को मिलेगी। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन परिस्थितियों को अनुकूल बनाने का है। आज का दिन अपने मन को शांत करने का है। आज का दिन प्रोफेशनल स्टेबिलिटी और अगर आप मजबूत करना चाहते हैं तो किसी ऐसे व्यक्ति विशेष से आप बातचीत कर सकते हैं जो प्रोफेशनली आपको बहुमूल्य राय दे सके। उनके द्वारा दी गई राय को अगर आप फॉलो करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी परिस्थितियां और अनुकूल हो रही हैं। साथ ही साथ आज के दिन स्थान परिवर्तन का, रिलोकेशन का, ट्रांसफर का, दूसरे सिटी में मूव करने की भी परिस्थितियां आज से तैयार हो रही हैं। जो लोग नए घर में मूव करना चाहते हैं उनके लिए भी परिस्थितियां अनुकूल बनी हुई हैं। कुल मिला के आज का दिन नई योजनाओं पर काम करने का माना जा सकता है। बात करते हैं singh rashi वालों के लिए। singh राशि वालों, जैसी आपकी परिस्थितियां चल रही हैं वैसी चलती रहेंगी, उसमें कुछ नयापन नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन एफर्ट्स में कंसिस्टेंसी आपके आपके द्वारा होनी चाहिए। आपके एफर्ट्स में कंसिस्टेंसी अगर रहेगी तो आप अपनी परिस्थितियों को और ज़्यादा फेवरेबल बना पाएंगे। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी अब साझा होता हुआ नजर आएगा। कोर्ट केस की अगर परिस्थिति चल रही है तो वहां से आपको पॉजिटिविटी या रिलीफ मिलने की संभावना बढ़ जाती है। आज के दिन किसी व्यक्ति विशेष से मिल रही प्रोफेशनल राय को अगर आप फॉलो करते हैं तो सब तरफ से आपको अपनी परिस्थिति में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। साथ ही साथ रुका हुआ धन भी अब आपके पास आने की सिचुएशंस, अवस्था, इंफॉर्मेशन या सूचना आपके लिए फेवरेबल आज के दिन साबित हो सकती है।
बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन की अगर मैं बात करूं तो आज का दिन अपनी सिचुएशंस को कंट्रोल में रखने के लिए कुछ नया काम आप कर सकते हैं। ये आपके स्टडीज से संबंधित भी हो सकता है, डीपर सर्टिफिकेशंस या एनालिसिस में भी आप जा सकते हैं। अगर आप एनालिसिस या सर्टिफिकेशंस करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी परिस्थिति अच्छी हो रही है। प्रोफेशनली कहने का मतलब यह है कि अपने आप को और ज़्यादा आपको डिग करना है डिटेल्स में। अगर आप ऐसे कर लेते हैं तो आपकी परिस्थितियाँ और ज़्यादा मजबूत होकर आगे बढ़ेंगी। साथ ही साथ जो लोग विदेश से संबंधित कोई लाभ अर्जित करने की सोच रहे थे, वो परिस्थितियां भी अब आपके लिए कारगर या लाभदायक साबित होती हुई नजर आएंगी। पारिवारिक तनाव से मुक्ति मिलेगी, कहीं ना कहीं परिस्थितियां फेवरेबल भी पारिवारिक पक्ष से आपको देखने को मिलेंगी। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन परिस्थितियों को एम्ब्रेस करिए, पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करिए, आगे चलते चलिए, सामान्यता रहेगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। आ, साथ ही साथ एक चीज़ का और आपको ध्यान रखना है, आज के दिन किए गए निवेश से संबंधित डिसीजंस को आपको पूरी ही पूर्णता के साथ रिव्यू करना है। कोई भी ऐसा तथ्य फैक्ट अनदेखा ना करें जो आपके लिए बाद में टेंशन का सबब बन सकता है। कार्यक्षेत्र में स्थिरता बनी रहेगी, पराक्रम में भी आज के दिन वृद्धि होने को आप देखने को मिल सकती है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों वृश्चिक राशि वालों अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज के दिन पॉजिटिविटी सब तरफ से है, मन आपका शांत रहेगा, विचार आपके प्रबलतम शिखर को छूते हुए नजर आएंगे। कुछ नया कामकाज करने की सोच सकते हैं या मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे भी आप काम करते हुए नजर आएंगे। लंबे समय से अगर आप किसी प्रोजेक्ट पे काम करने की सोच रहे थे, खासतौर पर आपका जो मूल कारण, जो आप मूल काम करते हैं, जो बेसिक काम करते हैं, उसके अलावा अगर आप आप दोहरे इनकम के बारे में सोच रहे थे तो अब वो परिस्थितियां आपके लिए कारगर होती हुई नजर आएंगी। रिलेशनशिप में आपको ट्रांसपेरेंसी रखने की ज़रूरत है, मन को अपने शांत रखिए ताकि आप आगे नई पॉजिटिव चीज़ों को एम्ब्रेस कर पाएँ। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी धनु राशि वालों, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। इनकम आय दुगनी होती हुई नजर आएगी, मन आपका शांत रहेगा। आ, पुराने लीगल मैटर्स अगर चल रहे हैं तो वहां पर पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा रहेगा, पराक्रम में वृद्धि रहेगी, सामाजिक साख या प्रतिष्ठा में भी उन्नति होने की पूरी पूरी परिस्थितियां बनी हुई हैं। जिस तरह से चल रहे हैं वैसे चलते रहे चलिए, आपको सब तरफ से positive indications in all the areas of life आपको देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। नया कामकाज शुरू करने का समय आ गया है मकर राशि वालों, अगर आप करना चाहते हैं तो इससे आज के दिन से बेहतर कोई दिन साबित नहीं हो सकता है। कोई महत्वपूर्ण डील आपसे आज के दिन क्रैक हो सकती है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक at the same time lucky भी साबित हो सकती है। नए मकान को परचेज करने की सोच रहे हैं, प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो दो से चार दिन के अंदर अंदर आपके सामने अच्छी परिस्थितियां बन के आ सकती हैं। मन आपका शांत रहेगा, पारिवारिक स्थिरता भी बनती हुई नजर आ रही है। कुल मिला के आज का दिन नई शुरुआत करने के लिए सार्थक माना जा सकता है।
बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। परिस्थितियां कुंभ राशि वालों आपके लिए अनुकूल रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा, साथ ही साथ कार्यक्षेत्र में समानता चलती रहेगी। परिस्थिति कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपको अपने रिश्तों में स्थिरता लाने की जरूरत है। छोटी छोटी बात पे अगर आप तनाव में आ रहे हैं तो अपने मन को शांत रखिए, कम्युनिकेशन क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ाते हुए चलिए, ट्रांसपेरेंसी अपनी चीज़ों में रखिए। जहां पर आपको लगता है कि नेगेटिविटी आ रही है वहां पर अपने मन को आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ मेडिटेशन, अध्यात्म या कुछ ऐसे अल्टरनेट या ऑकल्ट एक्टिविटीज़ में आपको अपने आप को संलग्न करना चाहिए जिससे कि आपका मन आज के दिन शांत हो सके। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा, कुछ खास नया देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फर्स्ट हाफ के दौरान ऊर्जा से भरपूर रहेंगे, नई चीज़ों को शुरू करने का प्लान बना पाएंगे और अगर आप उस पर काम करते हैं तो देखेंगे आपकी परिस्थितियां बिल्कुल अनुकूल होती हुई नजर आएंगी। मन आपका शांत रहेगा, बहुत सारी चीज़ों में आप पॉजिटिविटी देख चुके हैं, आगे आने वाली परिस्थिति भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित होने वाली है। विदेश यात्रा से संबंधित या विदेश लाभ से संबंधित आपको शुभ समाचार मिलने की बहुत जल्दी परिस्थितियां बन चुकी हैं। प्रोफेशनल रिकॉग्निशन का भी दौर आपका चालू हो चुका है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।